अनुराग, ये INDIA एक उम्मीदवार अनेक।
देखिए
दो दिन पहले तो लगा कि वो चिरकुट चिरकुट अखिलेश वखिलेश पुरानी बात हो गई, पर यहाँ तो उम्मीदवार अभी भी खड़े हैं और अब जेडीयू भी आ गई।
देखिए, आपको एक बात तो माननी पड़ेगी कि हमारे देश के अंदर में हमारे सबके अलग अलग दल हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। सबकी अपनी विचारधाराएं भी हैं, हमारे मतभेद हो सकते हैं और हैं, रहेंगे, हमेशा रहेंगे, क्योंकि सबकी पार्टियां हैं, लेकिन मनभेद नहीं है। अगर हम चार लोग हैं, चार लोग में अगर कोई बात नहीं होगी, चार भाई हैं, उनमें खटपट भी होगी। खटपट का मतलब आपस में प्यार है, लेकिन बाहर वाला कोई आएगा राष्ट्र के मुद्दे पे, हम चारों लठ लेके सामने खड़े मिलेंगे, क्योंकि हमें राष्ट्र के मुद्दों पे हम सब एक हैं।
ओ अच्छा, अभी तो लठ लेके आमने सामने खड़े हैं एक दूसरे के।
नहीं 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 खड़े आमने सामने। हमारी देखिए क्या होता है कि लोकतंत्र में आपको ये मानना पड़ेगा कि भारतीय जनता पार्टी की तरह ऐसा तो है नहीं कि इनका एक एनडीए अलायंस है। जो एनडीए अलायंस है उसमें एक नेता के अलावा दूसरे नेता का तो नाम आता ही नहीं है।
हम्म
और कई तो आपको प्रवक्ता ऐसे मिलेंगे जो अपनी पार्टी का नाम नहीं लेते, लेकिन बीजेपी बीजेपी चिल्लाते हैं।
हम्म।
कई प्रवक्ता मिलेंगे, अभी आपको देखने को मिलेगा, वो अपनी पार्टी का नाम नहीं लेंगे लेकिन बीजेपी बीजेपी चिल्लाएंगे। तो हमारा कहने का मतलब है कि हमारे आपस में विचारधारा में कोई भी बातें हो सकती हैं, हम आपस में कोई भी होती है तो वापस वापस में हमारी सुलह भी हो जाती है, हम उसमें समझौता।
चौथी बैठक नहीं हुई, साझा रैलियां होनी थी, भोपाल से ही शुरुआत होनी थी, वो नहीं हो पाई।
हाँ।
साझा उम्मीदवारों का चयन, संयोजक का ऐलान, लोगो लॉन्च, सचिवालय का ऐलान, कुछ भी नहीं।
अभी देखिए, अभी अभी विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं।
हम्म
आपको पता है कि विधानसभा के चुनाव में सभी पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं। जैसे ही विधानसभा का चुनाव होगा, INDIA गठबंधन एक साथ आपको दिखाई पड़ेगा, मीटिंगें भी दिखाई पड़ेंगी, रैली भी दिखाई पड़ेंगी। हम INDIA वाले सब एक हैं। जैसे मैंने आपको बोला कि अगर कहीं कोई बात ही नहीं होती है, इसके मतलब कोई अपना मत सुनिए ना, नहीं नहीं, INDIA की बात कर, मैं मैं मैं
बात तो हो गई ना, राहुल गांधी की बात हुई अखिलेश यादव से, मल्लिकार्जुन खड़गे की भी हुई, 45 के 45 उम्मीदवार खड़े हुए हैं आपके।
तो आ, आप देखिए ना, देखिए जो एनडीए गठबंधन है उनमें आपस में कोई बात ही नहीं होती, तो कोई सन्नाटा रहता है। इसके मतलब कि कोई वहां पे लोकतंत्र ही नहीं है, कम्युनिकेशन ही नहीं है, शेयरिंग ही नहीं है। हमारे यहाँ आप नहीं, बिल्कुल हम लोग अपनी अपनी बात कहते हैं, अपनी अपनी बात को अपनी बात को लेके सामने आते हैं।
आपके अंदर तो जबरदस्त लोकतंत्र है, चिरकुट भी कह देते हैं।
जो हम कुछ भी कह सकते हैं आपस में, हमारा जो बात भाषा शैली होती है कहीं कभी ऐसी हो जाती है, लेकिन बीजेपी उसको आ, सोचती है नहीं नहीं झगड़ा हो गया, आओ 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 देखो INDIA लड़ गया, INDIA लड़ गया, INDIA लड़ गया, और हंगामा मचाना शुरू कर दिया।
अच्छा, सवा फीसदी आपके वोट मिले थे, एक उम्मीदवार जीता, वो भी बीजेपी में, अब 45 खड़े कर दिए।
हाँ। देखिए, समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी की हमेशा से मध्य प्रदेश में प्रेजेंस रही है। हम वहाँ छः छः सीटें भी एक जीते थे, हम कई सीटों पे नंबर दो पे लगातार रहे हैं और एक सीट लास्ट टाइम हम जीते थे। और खैर बीजेपी के पास, बीजेपी ने अपने हिसाब से आप जानते ही हो, उनको तोड़ने में माहिर है। हमारे पड़ोसी की तो पार्टी दो भाग में कर दी, लेकिन फिर भी वो मानने को तैयार नहीं होते, फिर भी गीदे भये हैं।
वो तो हनुमान है, हनुमान है वो बीजेपी के।
नहीं नहीं, वो तो हनुमान है, वो तो अपना जहाँ चाहे वहाँ चले जाते हैं, लेकिन सवाल ये नहीं है। सवाल ये है कि भाई हम सब राष्ट्र के मुद्दों पे एक हैं। जब 2024 का चुनाव आपको देखने मिलेगा, हमारे नहीं, हमारे मतभेद नहीं है, नहीं हम हमारा मनभेद नहीं है, मतभेद हो सकते हैं।
विधानसभा में एक नहीं है, मतभेद नहीं है, मन मतभेद है।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।